हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग आधुनिक भारत के अंतर्गत कैबिनेट मिशन योजना के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसके नोट्स को पढ़ेंगे। तो आइए इसके नोट्स को पढ़ते हैं। ब्रिटेन में 26 जुलाई 1945 को एटली के नेतृत्व में ब्रिटिश मंत्रिमंडल ने सत्ता ग्रहण की। नौसेना विद्रोह के बाद 19 फरवरी 1946 को अर्थात द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत सचिव लॉर्ड पैथिक लॉरेंस ने भारत में संवैधानिक सुधारों के लिए एक शिष्टमंडल भेजने का निर्णय लिया। इसके अध्यक्ष भारत मंत्री लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे तथा अन्य दो सदस्य स्टैफोर्ड क्रिप्स जो कि बोर्ड ऑफ ट्रेड के अध्यक्ष थे तथा एवी अलेक्जेंडर जो नौसेना मंत्री थे। कैबिनेट मिशन ने त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था को सुझाया। प्रांतों में सॉरी प्रांतों के छोटे अथवा बड़े गुट बनाने के अधिकार की पुष्टि की तथा प्रांतों को अ, ब और स तीन श्रेणियों में विभक्त किया। 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन ने अपने प्रस्तावों की घोषणा की। इसके प्रमुख प्रस्ताव थे, पहला प्रस्ताव था भारत की एकता बनाई रखी जाए। दूसरा प्रस्ताव मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग ठुकरा दी जाए। तीसरा प्रस्ताव था भारत एक संघ होगा जिसमें ब्रिटिश प्रांत तथा देसी रियासतें शामिल होंगी। और चौथा प्रस्ताव था संविधान निर्माती संस्था या संविधान सभा का गठन प्रांतीय विधानसभाओं तथा देसी रियासतों के प्रतिनिधियों द्वारा किया जाएगा। आगे है कैबिनेट मिशन 1946 ने वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल का पुनर्गठन कर अंतरिम सरकार के गठन का सुझाव दिया, जिसमें वॉर मेंबर सहित सभी विभाग भारतीय सदस्यों द्वारा धारण किए जाने थे। कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में गांधी जी पूरी तरह से थे। इस योजना के संदर्भ में गांधी जी ने कहा था, यह योजना उस समय की परिस्थितियों के परिप्रेक्ष्य में सबसे उत्कृष्ट योजना थी, जिसमें ऐसे बीज थे जिससे दुख की मारी भारत भूमि यातना से मुक्त हो सकती थी। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद कैबिनेट मिशन के भारत आगमन के समय भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष थे। अब आइए चलते इसके प्रश्न कोश को देखते हैं। तो पहला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो इसका उत्तर है डी, Sir P Lawrence. Britain में 26 जुलाई 1945 को एटली के नेतृत्व में ब्रिटिश मंत्रिमंडल ने सत्ता ग्रहण की। नौसेना विद्रोह के बाद 19 फरवरी 1946 को, अर्थात द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, भारत सचिव लॉर्ड पैथिक लॉरेंस ने भारत में संवैधानिक सुधारों के लिए एक शिष्टमंडल भेजने का निर्णय लिया, अर्थात कैबिनेट मिशन 24 मार्च 1946 को दिल्ली आया। इसके अध्यक्ष भारत मंत्री लॉर्ड पैट्रिक लॉरेंस थे तथा अन्य दो सदस्य स्टैफोर्ड क्रिप्स तथा ए बी अलेक्जेंडर थे। अगला प्रश्न है 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया था किसने? तो इसका उत्तर है ए, सर पैथिक लॉरेंस द्वारा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया था? तो इसका उत्तर है सी, सर पैथिक लॉरेंस। अगला प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 1946 में से कौन भारत आया था? तो इसका उत्तर है बी, कैबिनेट मिशन। निम्न में से किस एक ने भारत के लिए त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था का प्रस्ताव किया था? तो इसका उत्तर है डी, कैबिनेट मिशन ने। कैबिनेट मिशन मार्च 1946 में भारत पहुंचा। इस मिशन के सदस्य स्टैफोर्ड क्रिप्स, जो कि बोर्ड ऑफ ट्रेड के अध्यक्ष थे, पैथिक लॉरेंस जो भारत सचिव थे और ए वी अलेक्जेंडर जो नौसेना मंत्री थे। इसने त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था को सुझाया, प्रांतों के छोटे अथवा बड़े गुट बनाने के अधिकार की पुष्टि की तथा प्रांतों को अ, ब और स तीन श्रेणियों में विभक्त किया। अगला प्रश्न है, 1946 का कैबिनेट मिशन तीन कैबिनेट मंत्रियों से गठित था। निम्नलिखित में से कौन इसका सदस्य नहीं था? तो इसका उत्तर है डी, लॉर्ड एमरी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? तो इसका उत्तर है बी, जॉन साइमन। अगला प्रश्न है, इन व्यक्तियों में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? तो इसका उत्तर है ए, विलियम वुड। बाकी सभी इसके सदस्य थे। अगला प्रश्न है, इसका प्रस्ताव मई में आया। इसमें अभी भी भारत को विभाजन मुक्त रखने की आकांक्षा थी, जिसका ब्रिटिश प्रांतों से मिलकर बने एक संघीय राज्य का स्वरूप होना था। उपयुक्त उद्धरण का संबंध है किससे? तो इसका उत्तर है डी, कैबिनेट मिशन से। 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन ने अपने प्रस्तावों की घोषणा की। इसके प्रमुख प्रस्ताव थे, भारत की एकता बनाई रखी जाए, दूसरा, मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग ठुकरा दी गई, तीसरा, भारत का संघ होगा जिसमें ब्रिटिश प्रांत तथा देसी रियासतें शामिल होगी। और चौथा, संविधान निर्माती संस्था या संविधान सभा का गठन प्रांतीय विधानसभाओं तथा देसी रियासतों के प्रतिनिधियों द्वारा किया जाए। अब अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन योजना के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो इसका उत्तर है सी, पाकिस्तान की स्वीकृति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के पुनर्गठन का सुझाव दिया, जिसमें वॉर मेंबर मेंबर सहित सभी विभाग भारतीय नेताओं द्वारा धारण किए जाने थे? तो इसका उत्तर है डी, कैबिनेट मिशन 1946। कैबिनेट मिशन 1946 ने वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल का पुनर्गठन कर अंतरिम सरकार के गठन का सुझाव दिया, जिसमें वॉर मेंबर सहित सभी विभाग भारतीय सदस्यों द्वारा धारण किए गए थे। अब अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है? तो इसका उत्तर है ए, अर्थात केवल एक सही है, अर्थात इसने एक संघीय सरकार के लिए सिफारिश की थी। अब अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन योजना में अर्थात कैबिनेट मिशन योजना भारत में कब आया? तो इसका उत्तर है ई, उपयुक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक को कथन ए तथा दूसरे को कथन आर कहा गया है और इसे देखकर आपको सही कोट का उत्तरों का चुनना है। तो इसका सही उत्तर है बी, अर्थात कथन ए तथा कारण आर दोनों सही है, परंतु कारण आर कथन ए की व्याख्या नहीं है। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। कैबिनेट मिशन प्लान को बहुत अनिच्छा अर्थात कांग्रेस प्रांतों के गुट बनाने पर अप्रसन्न थी और लीग पाकिस्तान के न मानने पर के साथ कांग्रेस और लीग ने स्वीकार कर लिया। 10 जुलाई 1946 को जब नेहरू ने यह कहा कि सामूहिकरण अनिवार्य नहीं तथा समूह ब और स के राज्य असम और उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत समूह में शामिल होने से इनकार कर सकते हैं, इसके बाद मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन प्लान को अस्वीकार कर दिया तथा सीधी कार्रवाई का प्रस्ताव किया। बाद में वायसराय ने कांग्रेस के जवाहरलाल नेहरू को अंतिम सरकार बनाने का निमंत्रण दिया, जिसमें मुस्लिम लीग को भी सम्मिलित होने को कहा गया, जिसे उसने अस्वीकार कर दिया। परंतु बाद में वायसराय के पुनः सुझाव देने पर उसने मुसलमानों के हितों की रक्षा के लिए 13 अक्टूबर 1946 के प्रस्ताव द्वारा इसमें सम्मिलित होना स्वीकार कर लिया। अतः स्पष्ट है कि कथन और कारण दोनों सत्य हैं, परंतु कारण कथन की सही व्याख्या नहीं है। अब अगला प्रश्न है, कांग्रेस के निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से था? तो इसका उत्तर है ए, अर्थात महात्मा गांधी।
कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में गांधी जी पूरी तरह से थे। इस योजना के संदर्भ में गांधी जी ने कहा, यह योजना उस समय की परिस्थितियों के परिप्रेक्ष्य में सबसे उत्कृष्ट योजना थी, जिसमें ऐसे बीज थे जिससे दुख की मारी भारत भूमि यातना से मुक्त हो सकती है। अब अगला प्रश्न है, वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन व लॉर्ड वेवेल दोनों से वार्ताएँ की? तो इसका उत्तर है ए, अबुल कलाम आज़ाद। अबुल कलाम आज़ाद वर्ष 1946 से सॉरी 1940 से 1946 तक कांग्रेस अध्यक्ष रहे। उन्होंने क्रिप्स मिशन तथा लॉर्ड वेवेल दोनों से वार्ताएँ की। और आज का आखिरी प्रश्न है, कैबिनेट मिशन के भारत आगमन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो इसका उत्तर है ई, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कैबिनेट मिशन के भारत आगमन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। श्री आज़ाद को मिशन के साथ विचार विमर्श करते हुए कांग्रेस कार्य समिति ने पूर्ण अधिकार दे रखा था। 6 अप्रैल 1946 को उन्होंने सर्वप्रथम कैबिनेट मिशन के सदस्यों से मुलाकात की। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए चैप्टर संविधान सभा के साथ। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।